हमारे जीवन में भी हम बहुत अच्छे कार्य करते हैं, पर जब सम्मान की बारी आए तो छोटों को आगे कर दिया करो, इसी में ही हमारा सम्मान है। सदैव धर्म के लिए तत्पर रहो। अपने ही बेटों को मार गिराते हैं, क्यों? क्योंकि वो धर्म की हानि करने वाले हैं। यदि हमारे ही बच्चे और हमारे ही स्वजन जब धर्म के विमुख होने लगे तो डटकर धर्म और सत्य के पक्ष में खड़े रहो। आपकी अनंत अनंत ऊर्जा परमात्मा की आपके भीतर उतर कर काम करने लगेगी। यह हमारा वचन है आपको। कृष्ण क्या है आपकी नज़र में? कृष्ण क्या है? कृष्ण नटखट है, कृष्ण में आकर्षणी शक्ति है, कृष्ण जगत गुरु है और कृष्ण केयरिंग है। है तो हाँ, और कृष्ण प्रेम है, ठीक है। कृष्ण सर्वज्ञ है, ठीक है। आपने बहुत कुछ बोला कृष्ण के लिए, जिसने जो कुछ बोला सही बोला। किसी के लिए कृष्ण अध्यात्म है, किसी के लिए प्रेम की मूर्त है, किसी के लिए सच्चिदानंद स्वरूप है, किसी के लिए गुरु है। जिसके लिए जो है, इसका अर्थ ये होता है कि आपको कृष्ण का वो सद्गुण बहुत पसंद आया। क्या हमने कभी कोशिश की कि उस एक गुण को अपने भीतर धारण कर सके? हर समय उस चीज का अभ्यास करते रहे जिस चीज का हमारा हृदय परमात्मा को उस स्वरूप में स्वीकार करता है। कृष्ण प्रेम है, कृष्ण माधुर्य है, कृष्ण चोरी है, पर कृष्ण दाता है, कृष्ण कूटनीतिज्ञ है, पर सत्य देने वाले हैं। कृष्ण बहुत अच्छे पति हैं, बहुत अच्छे मित्र हैं, बहुत अच्छे पुत्र हैं, बहुत अच्छे सखा है। कृष्ण कई जगहों पर कईयों के लिए प्रेमी बने, कई जगह पर कईयों के लिए पुत्र बने, ठीक है। नंद के लिए पुत्र है, वासुदेव के लिए पुत्र है। मथुरा में जाते हैं तो कई बूढ़ी बूढ़ी औरतें उन्हें पुत्र कह के बुलाती हैं, तो कई जगहों पर वो पुत्र बने हैं, कई जगहों पर वो मित्र बने हैं, बहुतों के मित्र बने, सुदामा के मित्र बने, अर्जुन के मित्र बने, कईयों के वो बहुत अच्छे मित्र हैं और निभाने में नंबर 1 है कृष्ण। मित्रता हो, पुत्रता हो, पतिता हो, चाहे कोई भी रिश्ता हो इस जगत का, वो निभाने में कृष्ण सबसे आगे है। केवल एक जगह पर कृष्ण गुरु बनते हैं और वो है युद्ध की भूमि। कृष्ण बहुत जगह पर मित्र बने हैं, बहुत जगह पर भाई बने हैं, बहुत जगह पर पुत्र बने हैं, बहुत जगह पर प्रेमी बने हैं, पर केवल और केवल एक ही जगह पर कृष्ण गुरु बने हैं और वो है युद्ध की भूमि।
उपदेशक बने हैं और वो है रण की भूमि। तो हम लोग भी इस संसार में कई प्रकार के युद्ध लड़ रहे हैं। हम इस हृदय की भूमि में कई प्रकार के युद्ध लड़ रहे हैं। कभी काम का युद्ध, कभी क्रोध का युद्ध, कभी लोभ का युद्ध, कभी मोह का युद्ध। कई प्रकार के युद्धों को जीतने के लिए और संसार की कई विकट स्थितियों के लिए कृष्ण हमेशा उपदेशक बन के हमारे साथ खड़े होते और ज्ञान का शंखनाद करते हैं। उसका नाम कृष्ण है। कृष्ण काल है, किसी के लिए काल है और किसी के लिए काम है। किसी के लिए कामदेव का अवतार है तो किसी के लिए काल का अवतार है। एक ही व्यक्ति में बहुमुखी आभा बहुत कम देखने को मिलती है, जो कि कृष्ण में देखने को मिलती है। जब युद्ध हुआ महाभारत का युद्ध, क्या आप ये समझते हैं कि पांडवों ने जीता? नहीं। अगर कृष्ण ना होते तो पांडव का तो कोई ताकत ही ना होती कि महाभारत का युद्ध जीत पाते। युद्ध कृष्ण ने ही जीता है, कृष्ण के बल से युद्ध जीता गया। पर जब सिंहासन पर अभिषेक करने की बारी आई तो किसको आगे किया? युधिष्ठिर को आगे किया। हमारे जीवन में भी हम बहुत अच्छे कार्य करते हैं, पर जब सम्मान की बारी आए तो छोटों को आगे कर दिया करो, इसी में ही हमारा सम्मान है। सदैव धर्म के लिए तत्पर रहो। अपने ही बेटों को मार गिराते हैं, क्यों? क्योंकि वो धर्म की हानि करने वाले हैं। यदि हमारे ही बच्चे और हमारे ही स्वजन जब धर्म के विमुख होने लगे तो डटकर धर्म और सत्य के पक्ष में खड़े रहो। आपकी अनंत अनंत ऊर्जा परमात्मा की आपके भीतर उतर कर काम करने लगेगी। यह हमारा वचन है आपको। जरूरत नहीं है कि आपको किसी का साथ मिले, जरूरत नहीं है कि कोई आपके पक्ष में खड़ा रहे। यदि आप सत्य के पक्ष में हैं तो सत्य का उपासक और सर्वश्रेष्ठ सर्वसत्ता न्याय परमात्मा की आपके पक्ष में उतरेगी। यह हमारा वादा है आपसे। धर्म के पक्ष में रहिए। सम्यक सत धर्म मूला वैव्यसने शांतिरुत्तरमा। शांति की, उत्तम शांति की प्राप्ति के लिए क्या उपाय है? तो सम्यक धर्म का आचरण करना चाहिए, धर्म के पक्ष में रहना चाहिए। आपत्ति काल में भी उत्तरोत्तर अधर्म का आचरण करने वाले का विनाश निश्चित होता है। ये भगवान कृष्ण कहते हैं कि मैं ये सत्य कहता हूँ।
सम्यक सत धर्म मूला, मूल में आपके यदि धर्म है तो शांति आपकी है, मूल में यदि आपके धर्म है तो विजय आपकी है, मूल में यदि आपके धर्म है तो आज नंगी तलवार लेकर आपके विरुद्ध खड़े हुए तमाम करोड़ों लोग भी आने वाले समय में आपके चरणों पर मत्था नवाएंगे। ये भी कृष्ण का वादा है। जहां मैं हूं वहां धर्म है, जहां धर्म है वहां मैं हूं, और जहां कृष्ण है वहां श्री भी है, विजय भी है। तो आप किसी भी प्रकार कभी भी आपत्ति का समय आए, संकट का समय आए, तब भी धर्म को मुख मोड़कर अधर्म का आचरण मत करो। चाहे कुछ हो जाए, अधर्म का आचरण करने वाले का विनाश होता है, चाहे उसके पास कितनी ही संपत्ति क्यों ना हो, चाहे उसके पास कितने ही लोग क्यों ना हो, चाहे उसके पास कितनी ही बिरादरी क्यों ना हो। रावण के पास 1 लाख पूत 1.25 लाख नाती, तब भी उसके घर दिया न बाती। 1 लाख पूत थे रावण के, क्या आप विश्वास करोगे? और 1.25 लाख नाती थे। पूरा परिवार ही 2.5 लाख का है इसका। 1 लाख पूत 1.25 लाख नाती, 2.25 लाख हो गए। तब भी उसके घर में अज दिया न बाती, दिया बाती जलाने वाला कोई कुल को बढ़ाने वाला एक व्यक्ति बचा नहीं है उसके पास। कौरवों के पास कम सेना नहीं है, कम सामर्थ्य नहीं है, कम संपत्ति नहीं है, कम दबदबा नहीं है, कम धाक नहीं है, पर सतत और सतत अधर्म करने वाला दुर्योधन और दुर्योधन को पक्ष देने वाले, समर्थन देने वाले भीष्म पितामह जैसे विद्वान भी विनाश को प्राप्त होते हैं। इससे हम लोगों को यही शिक्षा मिलती है कि संकट के समय भूखा रहना पड़ जाए, संकट के समय यदि सारे लोग आपके विरुद्ध हो जाएं, तब भी धर्म का आचरण यदि आप नहीं छोड़ते तो भगवान नारायण आपके पक्ष में रहते। और जहां नारायण है वहां विजय है, जहां नारायण है वहां सत्य है, जहां नारायण है वहां सम्मान है, और जहां नारायण है वहां दुनिया आज नहीं तो कल झुकने को तैयार है। डरो मत, हिम्मत से सामना करो, साहस रखो। धर्म के पक्ष में सम्यक सद धर्म मूला वै व्यसने शांति रुत्तमा, उत्तम से उत्तम शांति प्राप्त करोगे आप, उत्तम से उत्तम साहस प्राप्त करोगे आप। कब? जब आप संकट के समय उत्तरोत्तर अधर्म का आचरण ना करते हुए धर्म का पक्ष लेते हो, धर्म के साथ रहते हो।
यदि आप अधर्म का साथ देते हो तो सावधान हो जाइएगा, अधर्मियों का नाश आज नहीं अनादिकाल से होता आया है, अनादिकाल से। वो चाहे कितने ही पैतरे आजमा ले, वो चाहे कितनी ही बुद्धि लड़ा ले, बचने के कितने ही उपाय कर ले, पर भगवान उसको बुद्धि ही ऐसी देगा कि वो विनाश की ओर ही जाएगा। पर यदि आप सत्य के पक्ष में हैं, यदि आप धर्म के पक्ष में हैं, तो लाखों लोगों को आपका विरोध करने दो, आपका भीतर उन लाखों पर भी भारी पड़ जाएगा एक दिन, जब आपके चित्त में धर्म का उदय होगा, कृष्ण का उदय होगा। वो कृष्ण सहायता देता है, सुरक्षा देता है, प्रतिपल पग पग पर आपकी रक्षा करता है। आपको पता चल जाएगा। जब विधाता रूठा हुआ हो तो डंडा लेकर पीछे नहीं पड़ता। आपसे जब विधाता रूठा हुआ हो तो डंडा लेके पीछे नहीं पड़ता, केवल बुद्धि उलट देता है। पर यदि विधाता आपके पक्ष में है तो कोई आपको आशीर्वाद देके कोई शेर या कोई गाय वाय नहीं आती, या कोई देवता प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद नहीं देते। जब विधाता प्रसन्न हो, ईश्वर प्रसन्न हो, तो आपको सद्बुद्धि स्वतः मिल जाती है। यही उसके प्रसन्न होने का तरीका होता है। पर यदि विधाता नाराज हो तो आपकी बुद्धि दिन प्रतिदिन उल्टी दिशा में चलती रहेगी और आप निरंतर गलत कार्य करते रहेंगे। यही उसका प्रतीक है कि ईश्वर आप पर अनुकंपा नहीं कर रहा है, कोप कर रहा है। ऐसी सद्बुद्धि प्राप्त करने के लिए ऐसे व्यक्तियों को बार बार ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए, हे भगवान सद्बुद्धि दो। क्योंकि सद्बुद्धि एक ऐसी वस्तु है ना, अगर सद्बुद्धि आ गई तो ज्ञान, भक्ति, कर्म, योग, भोग सब भोगना कैसे, बोलना कैसे, योग करना कैसे, क्या करना, कब करना, कैसे करना, कितना करना, ये बुद्धि भी अपने आप आ जाएगी। और यदि बुद्धि छीनी गई तो बड़े बड़े लोग क्या बोल देते उन्हें ही पता नहीं चलता। ऐसे लोगों को हे भगवान सद्बुद्धि दो, शक्ति दो, निरोगता दो, अपना अपना कर्तव्य पाले, सुखी रहे, ये प्रार्थना करनी चाहिए। विधाता जब रूठता है तो बुद्धि का हरण करता है, और जब विधाता प्रसन्न होता है तो बुद्धि को देता है। बुद्धि किसकी हमारी जाती है, किसकी बुद्धि हरण होती है? जो अधर्म पर चलता है, जो सदैव अधर्म का साथ देता है वो उसकी बुद्धि मारी जाती है, वो स्वयं स्वयं का विनाश करता है। पर जो धर्म के पक्ष में होता है सतत परमात्मा उसे बुद्धि के रूप में प्रेरणा देता रहता है, प्रसन्नता के रूप में उसके हृदय में खिलखिलाता रहता है, चहकता रहता है। इसीलिए भगवान कृष्ण के जीवन से हम सटीक संदेश ले सकते हैं कि कुछ भी हो जाए फिर भी अधर्म का साथ नहीं देना चाहिए।